यशो मती मैया के नंदे लाला मैं आपके लिए जल लेके आती हूँ मैं योग खाओ कानहा हुलो गागा, सिजरील छुपालो मुझे मैया आ रही है बहुत क्रूद में लगती है आज तो बहुत डंड मिलेगो अभी छान भर पहले तो यह साक्षात भगवान के रूप में बात कर रहे थे और अब अचाना की ऐसे वालक बन गये जो मैया से डंड मिलने के भैस से व्याकुल है पुला घाका की सोचन पड़िगा है ती ग्रेट शुपालो मुझे प्रेट भाए ठाका की सोचन प्रेट याधा है प्रेट लगवान की तो ग्रेट प्रेट बोला ना जी, काना को देखो है क्या? मैंने तो अपने प्रभू को देखा है मैं अपने लल्ला को ढूण रही हूँ, उसे देखो है आपने? वही तो मैं भी कह रहा हूँ, जा सोधारानी मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने प्रभू को देखा है जे तो अब भी अपनी भक्ती में ही खोया हुआ है इससे पूझ के कच्छू लाबना है मुझे ही ढूलना पड़ेगो बच गए संक्री मौसी काना को देखो ये क्या कहीं सब कहते थे स्रीहरी मेरे घर ना आ सकते देखो आज प्रभू आ गए उन्होंने अपने हाथ से मेरा व्रत पूरा करायो हाँ आते हैं और आगे भी आएंगे हमारे स्रीहरी हमसे मिलने और आके मौक्ष देंगे हैं न मैं न निकालूंगा अवस्य निकालूंगा पर तब तक नहीं निकालूंगा जब तक आप मेरी सारी बाते हैं मान नहीं लेते हैं कौनसी बात? प्रभू मुझे मौक्ष प्रदान कर दीजिये प्रभू ततास्तू ना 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 प्रभू मेरे साथ साथ मेरे परिवार को भी मोक्ष दे दीजिये ततास्तू अब तो निकाल दो मैं यह देख लेंगी ना प्रभू मेरे परिवार के साथ मुझसे जुड़ी हुई हर वस्तु जीव जन्तु प्राणी गाय बैल भैंस सब ही को मोक्ष प्रदान कर दिजिए प्रभू प्रभू आप सच में अद्भुत हैं मैंने जो मांगा आपने बिना सोचे समझे सब प्रदान किया मैं ही अपनी मांगे बढ़ाता रहा प्रभू प्रभू मुझे शमा कर दिजिए प्रभू मुझे शमा कर दिजिए आईए प्रभू प्रभू आप तो प्रभू हो हरी हो भगवान हो आप चाहते तो इस मटके से स्वैम निकल कर बाहर आ सकते थे फिर मेरी आपने हर इच्छा क्यों पूरी की क्योंकि मेरे भग्त की इच्छा पूरी करने में मुझे भी प्रसंता मिलती है ना तो मैं अपने अक्तुक का अपमान सह सकता हूं और ना ही उनकी इच्छा अथूरी आने दे सकता हूं क्या कहिती तुने हां कि तु फिर से चल ना करेगो तुर मुझे बिना बताये घर से बाहर कैसे निकलो छमा करना मैया पर जो आपने शिखाया था अने तो उसी काई पादन करो है फिर से चातुराई करो है ना आप इने तो कही थी ना यदि कच्छू करने से किसी को हानी ना पाच रही हो या फिर किसी अच्छे कारियो में सहायता हो रही हो तो आग्या लेने की आवसकता ना होती यदि तेरे कच्छो करने से किसी और के कोई हानी ना हो रही हो या किसी के अच्छे कारे में सहायता हो रही हो तो मुझसे आग्या लेने के आवस्पता ना है तो किस अच्छे कारे के लिए आया है यहां? दादसी के सुबर एकादसी का वुरत खोलके हुजन करा जातो है ये बात ना तो दूला खाक को पता थी ना तंकरी मासी को और ना ही किसी और को और तुझे पता थी? हाँ, मेरी मैया ने बहुत अच्छे से स्काया है न मुझे जैसे कल तुने एकादसी काथा सुनाई थी ना आज वैसे ही तेरे लल्ला ने सबको दूआदसी काथा सुनाई है सच्छी अशोदा रानी जी इसने तो हमारी आखे ही खोल दी और भाबी सच्छी तो ये है कि मुझे पीना पतो था किज़े इतना बड़ा ग्यानी है और इतना अधिक सबस्दार ही तुआदसी की कथा वो तो मैंने इसे कमी सुनाई ही ना है फिर इसे कैसे पता थी रानी जी जो स्वैम भगवान है भला उन्हें कैसे कुछ नहीं पता होगा मैंने तो इन्हें पहचान लिया और हाँ आप सब लोग भी इन्हें अपने अंतरमन की आँखों से देखिए हो सकता है इन्हें पहचान पाएं ये कोई और नहीं है स्री नारायन मेरे स्री हरी मेरे प्रभू जे स्री हरी ये क्या कर दिया बूला? जिस रसर को मैंने इतनी कठे नाई से बचा क्या लगाता सब के सामने उसे उजा कर दिया तुमने नारायन स्री नारायन स्री नारायन स्री नार जारायन तो झाले प्रभू य मेरे तुमनेकर कर ला उलेँ ये क्रूह झाले स्री नारायन ये क्रूह ये क्रूह स्री नौरायत, रभू जिस राश्चा को इतने चत्न से संभाल के रखाता, अर्यू सब के सामने खुल गया और तो और मेरा भेट मैया को भी पतो चल गया बाबा सब कहते रहें और मैंने एक नमानी, सब ने कही थी कि आप भागवान है और मैं मूरायत, आपको पहचानी ना पाई कित्ती अभागी हूँ मैं जिस मूह से मुझे आपकी महिमा गानी चाहिए थी उसी मूह से मैंने आपको नाटो है जिन हाथों से मुझे आपके चरण चूने चाहिए थे उन हाथों से मैंने आपके कान पकड़े मुझे तो आपकी सेवा करनी चाहिए थी प्रभू और मैंने आपको दर्ण दियो आपको अखल से बांदियो बावली हो गए थी प्रभू अपने स्री नारायन को अपने प्रभू को एक साधारन से बालक समझ लियो मैंने मैं आपके लिए भगवान नहीं हो मैया साधारन बालक ही हूँ बस आपका लल्ला बुद्दिन रास्ट हो गए थी भूल पर भूल करती चले गए आज भी आपके बीचे बीचे चड़ी लेखर तोड़ी चले आएगे आपको दोश मत दो मैया आपके स्मुमता के लिए तो जनम गिया है मैंने हमारा जमन बदलने मत दो मेरी ले वोई पुरारी बैया बनी रहो आप अर मुझे रहने दो आपका वोई नटका टल्ला मुझे चबा कर दो प्रभू मुझे चबा कर दो बाबाया कैसा अन्थ हो गया है मुझे तो मुझे बगवान मानने लगी पर मैं इस उसिका नहीं कर सकता अब ही नहीं बाबा इत्ती सिक्रण नहीं आप ऐसे खड़े कियों बाबा कुछ ऐसा करो न कि मैया फिर से मेरे मैया बन जाए उनकी रिष्टी में भक्ती नहीं मंता चाहिए मुझे कानम मेरे सामर्थ में होतो तो दाहू आपते बड़े भाई हो अपने चोड़े भाई की साहिता करो ना जिससे मैया सब कुछ बूल जाए मैं क्या कर सकता हूं काना कोई तो साहिता करो मेरी अपने आपको समालिये प्रभू देखो यह क्या हो गया बैया गो साब पाता चल गया आभी तुम मुझे मैया की ममता का सोक पुरीत तर बिलाए नहीं था योग माया मेरी साहिता करो ना कितनी अदबुत है ममता की शक्ती भगवान को भी एक साधारन बालक बना देती है पालक की बना रहना चाता हूँ है नहीं चाता दिवियो होना नहीं चाता भगवान बनना बस मैया की गोड में रहकर ममता की रश से सेम को भिखनो जाता हूँ इनकी डाट फटकार का थुक पाना चाता हूँ पर इन्हें तो मोक्ष का वर्दान मिल गया है प्रभू इसलिए इनके लिए समय की गती को लोटा पाना संभव नहीं होगा प्रभू अब मुझे ये सब भूलने की कोई आवशक्ता नहीं है मुझसे जो तुटी हुई है अब वो दुबारा कभी नहीं होगी और आज के बाद आपका ये सत्य मैं किसी को नहीं बताऊंगा प्रभू क्योंकि मुझे पता चल गया है कि आपका ये सो मती मैया के लला बने रहना कितना आवस्यक है कितना आपका ये सत्य वही आपके छड़ी पहले चुपके से भाग जातो है फिर स्वयमी छड़ी में पकड़ा रो है नटखट कहीं का हसी आ रही है अरे किस बात में इतनी हसी आ रही है रे आपकी लीला अद्बूत है प्रभू और अद्बूत है आपका मैया के प्रति प्रेम असी नाय मैया ये तो प्रसंता है अपने मैया के मिल जाने के प्रसंता अच्छा धून मैं तुझे रही हूँ और तू कहा रहे हो कि मैं मिल गई तुझे तो घर चल लल्ला अच्छे से पिटाई करूँगी तेरी जब पिटाई से गाल लाल होंगे न तेरे तब हसी बन्द होगी तेरी चल लगता हैं बैया की आओ चतन स्मिती बाप्रस आ रही है एसोदा क्या होगो ना कच्छुना आपको बताऊंगी तो और हासेंगे मुझे पर बोल दो मैं उपास ना उड़ाऊं सक्ची देखो देखो इसे कैसे हासरो है मेरे हाथ में छड़ी है महिया क्रोधित है पर जे शित्तनीक में भेना लग रहो ऐसे हासे जा रहो है तूनों बाबा लन्ला एक जैसे हो चल तू चल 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 दाव आप तो बड़े भाई हो अपने चोड़े भाई की साहिता करो ना किससे महिया सब कुछ भूल जाए सुबल तू कच्छू खा क्यों ना रो है प्रती करना था तो बन्राम के जैसे कल कर ले तो कल तो इकार दसी भी थी काना के बीना कच्छू करने का मेरा मनी ना कर तो बाट तो शस्ती है उसके बिना गोश और अनभेस सा लगतो है जैसे कित्ता भारी कारियों है विवस्ता में करना परतो है सही कह रहे हो तुम तोनों मैं तो गौपालग में इसलिए बना था ताकि काना किसां खेलने को मिल जाए बाट बल रहां तो हमेरा सगा का और मुख्या दिखे लुख जाओ तुम सब कुछी देर इसलाम कर सकते हो तुफोल नाना मैं ना बोनुगो तुम दोनों ही बोलो तुम सब का सखा पहले हूँ और टोली का मुख्या बाद में इसलिए कब्राने क्या हो सकता नहीं है जो भी बात है बिना ही जग बता सकते हो मुझे तो फिर कुछ ऐसा करो ना कि काना फिर से अमारे साथ गोचारण करने के लिए आने लगे जो याव बता भराने